हाँ हाँ यहाँ धूपा रही है अलदानी में गर्मी हो रही है अनादी मैंने पालक की सबजी चूले में ये देखी हरी सबजी हेलो गाइज सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा पहला मैं भावना स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल एनम लॉक्स पे तो दोस्तो आज फिर व्लोग के सिस्टार्टिंग करती है दिन के 11 माजे से और नास्ता पानी जिए चूला बर्तन भी हो गया अभी कर रहे है हम दिन के खाने की तैयारी क्योंकि आज जल्दी कर रहे है क्योंकि आज मैं सोच्छी हूँ चूले में बनाती ओं खाना दिन का डाल, चावल और हरी सबजी तो जो भी होगा जैसा भी होगा सब कुछ दिखाऊंगे आप लोगों को बने रहेगा मैं व्लॉग के साथ कंटिनियू तो ले चलते हो आप लोगों को बाहर तो ये दिखें ये है हमारी नानी ये हाँ धूप आ रहे है अच्छी हासी हाँ हाँ यहाँ धूप आ रही है हलदा नगर कव गर्मी हो रहे है तो ये ठंड़ा भी होता है तो कहुरा लग जाता है पूरा है ना बिल्कुल तो नानी अभी नहाद होकर रेड़ी होगए दोप सेकरी है और ममी यहाँ पर सीम बींड रहिए यह देखिए यहाँ पर जला रही है मैंने आग दिखाती हूं आप लोगों को इहाँ पर मैंने जला रखी है आग और अवी में चेलाती है इसमें डाल अभी मैंने कुकर पुरा क्योंकि हमारे पास ना क्या बोलते हैं चुले में बनाने वाले बड़तन नहीं है तो मैंने कुकर के बहार से पूरी मिट्टी लगा रखी है तो दिखाती हूं आप लोगों को यह देखिए यह कुकर और यह अंदर से पूरा साफ हो रखा है और बहार से मैंने इसके पूरी मिट्टी लगा रखी है क्योंकि अगर ऐसी ही रख देंगे तो आग में काला लग जाएगा पूरा और साफ नहीं होता है तो इसके बहार से मैंने मिट्टी लगा रखी है पूरी तो आप लोगों को दिखाऊंगी जिस समय ये मलेंगी न उस समय दिखाऊंगी पुरा साफ होगा देखना और मिट्टी के उससे कूकर पुरा काला नहीं होता है गंदा नहीं होता है क्योंकि हमाई पास चूले में बनाने वाले बड़तन नहीं है तो इसलिए मैंने ऐसा गर र क्योंकि उबालना आया तक बाहर ना आया दाल निकले न तो ये देखिए ये डाल दिया मैंने मसाला और दाल बहुर अच्छे से पकाएंगे हम देर तक तो इसमें पानी जारे डाल देती हो मैं ये देखिए तो पानी नमक सब कुछ डाल दिया है बाकी मिर्च अभी नहीं क्योंकि हम दीओ के लिए मिर्च डाल निकालेंगे तो इसलिए मिर्च डालोंगे मैं तड़का लगाते सम्में अभी मैं इसको चड़ा देती हो एक हांसे उठाया नहीं जाएगा तो अभी कैमरा करते हूं यहां पर सैट यह रखती है मैं इसमें दाल और इसमें लगाती मैं ढ़क करें यह देखें मैं इसको ऐसे करके रखते हूं ऐसे और आज जला देती हूं भी अच्छे से ताकि डाल अच्छे से अच्छे से अच्छे आए तो देखना दोस्तों यह जो कुकर है ना भीकुल काला नहीं पड़ेगा क्योंकि मैंने इसमें ना मिट्टी लगा रखिए लेकिन यहां थोड़ी थोड़ी नहीं लगी है मिट्टी कोई बात नहीं होता तो छूट जाएगा तो जब मलेंगे ना तो मैं आप लोगों को दि जड़ाओंगी हरी सब सबची तो आज का पुरा खाना में छूवले में बनाने वाली हो तो बने रहेगा मिय व्लॉग की साथ कंटी बैंगे की चूवले का खाना कैसे बनाता यहां से लोग То गैस यह देखिए बना दी मैंने पाला की सबजी चूले में यह देखिए हरी सब जाल में जढ़ा घाओंगी और हो किया त canada WAT gonna got it घ्राब किया तरगे की तयारी कर दिये और मैंने लाल मिट्च निशा मेट में होma यहां बहुत अच्छी जल रिया है मेरी सब्जीफोंगी, नाल मिट्च यहां बहुत अच्छी होना है हुआ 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 है तो गाइस खाना बनके है रेड़ी देखिए दाल भाट टपक्या और अभी मम्मी डाल जिया सबके देख खाना घर्मगरव तो अभी हम लोग खाते हैं खाना फिर मिलते हूं आपसे थोड़ी देर मिलते हैं खाना खाने के बाद तो गाइस खाना खाकर चूला बर्तन हो चुका है और अभी चाते हैं हम लोग सब रोम में और करते हैं थोड़ी रैस पर मिलते हैं आपसे सीधे साम को तो दोस्तों अभी हम लोग बना रहे हैं आज मिक्स वैज यह देखिए अलू गोभी बीन सिम्ला मिर्च और गाजर और बस तो आज हम मिक्स वैज बना रहे हैं और बाकी यह देखिए आज सेफ हैं पंकच यह देखिए किती अच्छी आग जली है आग देखकर पंकच नहीं बोला आज तो मैं ही बनाओंगा बई यह देखिए अच्छी आग जली है यह डाल दिये मसाले सिल्वर्टे के पीसे हुए तो दोस्तो अभी बनाते हैं हम सब्जी फिर आज का व्लॉग ज़्यादा लंब ना करते हुए आज का व्लॉग नहीं पर एंड करती हूँ अगर पसंद आए है तो प्प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के सांथ ज़्यादे से ज़्यादे शेयर कीजिए और जो भी मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्क्राब जरूर कीजिए अब जल्दी मिलते हैं आप से sasht A.C.L.M. ये ये दे बुने प्रकांजा